हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है transportation problem का north west corner method. हमें क्वेश्चन में दिए हैं वेयर हाउसेज, प्लांट्स दे रखे हैं, डिमांड एंड सप्लाई दे रखी है। जो डिमांड है और जो सप्लाई है इनका जो टोटल है वो 65 दे रखा है। अब ये जो सप्लाई है उसका 65 है टोटल प्लस करके, और जो डिमांड है उसका भी 65 है, तो ये बैलेंस्ड है। अगर ये अनबैलेंस्ड होता है तो डमी यूज़ करते हैं हम, उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है। अब यहाँ पे सबसे पहले वैल्यूज़ लिख लेंगे, seven six nine five seven three four five eight, इस तरह से हम वैल्यूज़ लिख लेते हैं। सप्लाई डिमांड, सप्लाई का टोटल 65, डिमांड का टोटल 65, इस तरह से हम लिख लेंगे। अब नेक्स्ट सबसे पहले क्या करते हैं हम, जो हमारे नॉर्थ वेस्ट की कॉर्नर वैल्यू होती है उसको लेते हैं हम। तो यहाँ पे सबसे पहले वैल्यू क्या लेंगे हम, सेवन। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, सेवन लेंगे तो सेवन के जो हमारे हमें सप्लाई दे रखी है वो ट्वेंटी, डिमांड दे रखी है ट्वेंटी वन। इनमें से जो स्मॉलर वैल्यू होती है उसको लिख लेते हैं हम। स्मॉलर वैल्यू क्या है ट्वेंटी, तो यहाँ पे हम क्या लिख लेंगे ट्वेंटी। अब इस ट्वेंटी को सप्लाई और डिमांड में से माइनस कर देंगे। सप्लाई से माइनस करेंगे twenty minus twenty zero, twenty one minus twenty one. अब जो ज़ीरो आ जाता है हमारा तो वो जो है कट जाता है पूरा, तो ये रो कट जाएगी, कट गई। तो उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू जो हम लेंगे वो लेंगे फाइव। फाइव का सप्लाई हमें दे रखा है ट्वेंटी एट, डिमांड हमें दे रखी है वन। इनमें से स्मॉलर जो वैल्यू है वो है वन, सो यहाँ पे वन लिख लेंगे। वन, वन में से one minus zero, twenty eight में से वन माइनस ट्वेंटी सेवन। अब हमारे पास यहाँ पे ज़ीरो आ गया है तो ये जो है कॉलम कट जाएगा। अब नेक्स्ट जो है हम वैल्यू लेंगे सेवन। सेवन का सप्लाई हमें दे रखी है ट्वेंटी सेवन, डिमांड हमें दे रखी है ट्वेंटी फाइव। इन दोनों में से स्मॉलर जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव यहाँ लिख लेंगे। अब ट्वेंटी फाइव में से twenty five minus zero, twenty seven में से ट्वेंटी फाइव माइनस टू, ये ज़ीरो आ गया तो ये कॉलम कट जाएगा। अब नेक्स्ट हमारे पास थ्री बचा है, थ्री का सप्लाई दे रखा है टू, डिमांड दे रखी है नाइनटीन, इनमें से स्मॉलर जो वैल्यू है वो है टू, तो टू लिख लेंगे यहाँ, two, two minus two zero, nineteen minus two seventeen.
अब हमारे पास ये ज़ीरो आ गई तो ये रो कट जाएगी। अब हमारे पास लास्ट बचा है एट, एट की सप्लाई सेवनटीन, डिमांड सेवनटीन, तो यहाँ पे सेवनटीन लिख लेंगे। Seventeen minus seventeen zero, seventeen minus seventeen zero, ये आ गया। अब हम निकालेंगे total transportation cost. Total cost उसके लिए क्या करते हैं, जो वैल्यू हमें निकालनी है इसको मल्टीप्लाई करते हैं। सबसे पहले seven into twenty, seven into twenty plus next five into one, five into one plus seven into twenty five plus three into two plus eight into seventeen. Multiply करेंगे seven into twenty one forty plus five into one five plus seven into twenty five one seventy five plus three into two six plus eight into seventeen one thirty six. अब इन सबको ऐड कर लेंगे। ऐड करके हमारे पास जो वैल्यू है वो आ जाएगी four six two, four six two हमारे पास टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आ जाएगी। इस तरह से हम north west corner method से टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकालते हैं।